साउथ आफ्रिका के लिए 93 टेस्ट, 125 वंडे और 47 T20 इंटरनेशनल मैच खेलने वाले डेल स्टेन ने क्रुकेट को पूरी तरह से अलविदा कह दिया है स्टेट गन के नाम से जाने जाने वाले डेल स्टेन ने मंगलवार को ट्वीट करके अपने सन्यास का एलान किया उन्होंने ट्वीटर पर कुछ तस्वीणों के साथ एक नोट शेयर किया जिसमें उन्होंने लिखा आज मैं आधिकारी क्रूप से उस खेल से सन्यास लेता हूं जिसे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ सभी को धन्यवाद परिवार से लेकर टीम के साथियों, पत्रकार से लेकर पशन सुकों तक ये एक शांदार सफर रहा आगे उन्होंने लिखा ये ट्रेनिंग, मैच, ट्रेवल, जीत, हार, अचीवमेंट, ठकान, खुशी और भायचारे के 20 साल रहे कई लोगों को धन्यवाद देना है, बताने के लिए बहुत सारी खटी मीठी आदे हैं, इसलिए इसे मैं विशिशग्यों पर छोड़ देता हूँ उन्होंने अपने फैवरेट म्यूजिक बैंड का भी जिक्र किया, उन्होंने लिखा, मेरा पसंदीदा बैंड काउंटिंग क्रोज है इससे पहले स्टेन ने 2019 में टेस्ट क्रिकेट से सन्यास लिया था, स्टेन ने अपने पूरे करियर में टेस्ट में 449, वंडे में 196 और T20 इंटरनेशनल में 64 विकेट चटकाए हैं आपको बता दे इस साल की शुरुवात में स्टेन ने IPL से भी अपना नाम वापस ले लिया था, स्टेन Royal Challengers Bangalore का हिस्सा थे इस तेजग इनबाज ने मार्च 2021 में पाकिस्तान में आखरी प्रोफेशनल मुकाबला खेला था, जिसमें वो क्वेटा ग्लैडियेटर्स टीम का हिस्सा थे द्च्छी का हिस्सा थे